घेला चो भेरी भेरी गूड माइन्ग ट्यूल अफ यू कैसे हैं आप लोग मस्ती में है ना बिल्कुल मस्ती में राना चाहिए क्यों नहीं रहे आखिर क्यों नहीं रहे मस्ति में बेसट बेसट? है? क्या? क्यांकि examination तो बहुत करीब है examination आ गया है तो जिस वक्त का इंतजार था वो वो इंतजार की घरी खतम हो गई है और देखते देखते ये भी समय कट जाएगा चला जाएगा जो होना होगा वो तो होगा ही जो बच्चे अच्छे से प्रिप्रेशन क्यों होगे उनका रिजल्ट बहतर होगा नो डाउट ठीक है जिसका प्रिप्रेशन बेस्ट होगा उसका result भी best होगा जिसका नहीं होगा उसका luck जाने क्या luck लेवर chance तो सम्मे रहता है लेकिन luck लेवर chance के बदलत सब चीज नहीं छोड़ना चाहिए नहीं तो अपना जो कर्म है जो हमारा कर्तब है उसको बड़ी निष्ठा से पालन करना चाहिए तो मैंने आपको इससे पहले भी कहा था कि आप लोग सबसे पहले तो हम आप लोग को यह कहेंगे कि जो भी बच्चे अभी तक शुरू से लास्ट तक जितना भी लेक्चर आपको जिस किसी भी लेवल का आपको 8 9 10 11 12 ठीक है सभी सब्जक्ट का जो प्रोवाइड किया उसको आप लोगों ने देखा और पॉल टेक्निक का जो स्री चल लहा है तो जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं वो पहले आप क्या किजेगा इसको सब्सक्राइब कीजिए लाइक कॉमेंट और शेयर ये भी आप लोगो को करना है क्योंकि अब ये एक ऑथिंटिक प्लेटफॉर्म की ओर बरता हुआ नजर आ रहा है और बिल्कुल बढ़ भी रहे हैं तो हमारे पास लगभग देड़ सो प्लस लेक्चर जो है वो पूर्णे वाले हैं तो लगभग 110 15 के करीब चला गया है तो दो चार दस दिन के अंदर ये आपका देड़ सो प्लस के रैंज में चला जाएगा सारे फैकल्टी अब काम करना बिल्कुल सुरू कर देंगे तो आप लोग सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो दो सकेंड का समय निकाल के सब्सक्राइब कर लिजे और आज जो हम पॉल्टेक्निक का जो सीरीज में पॉल्टेक्निक का जो लेक्चर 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 है वो बहुत ही महत्पून लेक्चर है लगभग जितने भी कोस्टन्स इसमें लिए गय जैसे जैसे हम lecture को back करके forward आगे की और बर रहे हैं वैसे वैसे किसी भी काम को जब आप कीजिएगा continue करते रहिएगा तो आपका confidence labor बढ़ते चला जाएगा और छोटे छोटे चीज पर भी आप focus करना शुरू कर देंगे और आपको जो well standard चीज लाएगा वहां की और आप पहु तो यह आपका किसका set है तो यह आपका polytechnic 2023 examination के लिए बहुत ही महत्पुर्ण है बार बार पूछे गया जो questions है और यह आपका modal paper number कितना है 18, modal paper number 18 है वैसे modal set तो हम 20, 25, 30 already आपको दे चुके है previous year question का भी 20, 25 set दे चुके है प्लस आपका theoretical concept plus question का भी set दिया जा चुका है कई ए एक बहुत ही महत्पुर्ण सेट आपके सामने हम लाए हैं और इसका बिशय जो होगा आज का हमारा जो subject होगा वो आपका chemistry होगा और chemistry के बिते में बताने क्या आवा सकता नहीं बेटा chemistry पर हम focus कर रहे हैं ये बात जान लोग क्यों कर रहे हैं क्योंकि बच्चा तेंथ कर ले हम पढ़ाते हैं तो आपको यह ऐसासी नहीं होने देते हैं जैसा आप देखे होंगे तो लगता होगा कि हम साइद chemistry भी पढ़ना है बिल्कुल हिंदी इंग्लिस कहानी की तरह एक एक चीज़ तोड़के समझाते हैं तो यह deep knowledge लेने के लिए काफी घोड अध्यन करना लगा मैंने offline sector में टेस्ट लिया था उसमें सबसे गलत performance जो बच्चा का देखे तो वह आपका chemistry sector में देखने को भी ला और तम हमने सोचा कि chemistry का कुछ episode जो है पहले के comparison में थोड़ा सा chemistry के lecture को बढ़ा दिया जाए क्योंकि बच्चा physics और math में एक optimum level को प्राप्त कर चुका है हलाकि गरबर यह भी नहीं है लेकिन थोड़ा सा दोनों के comparison में लगा कि थोड़ा सा slide कर रहा है और इसमें बच्चे की गलती नहीं है उसके पास basic concept ही नहीं है क्या होता है एलिमेंट क्या होता है एक्टम क्या होते है रिषुय क्या होते है हो जानकारी नहीं होता है मतलब बिल्कुल नील के टायनन आयन कुछ भी नहीं जानते हैं बश यह जानते हैं कि हान दसमा में पढ़े थे सड़ physics chemistry और math था हमने पढ़ा और इतना से इतना नंब लाया अधर बाद उसको कुछ जानकारी नहीं होता है तो जिसके पास जिसे चीज का भेस आपके पास नहीं होगा तो बिना बेसक का बड़ा इमारत आप खणा नहीं कर सकते हैं और कर भी दीजएगा तो उसको ढाहने में सकेंड नहीं लगता है तो चलिए बेस्ट आप लोग का लगभग जितना कुछ बताए उससे क्लियर हो गया होगा तो आज जो हम यह लेक्षर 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 है यह कॉलेज इस सब के लिए तो बहुत इंपोर्टेंट है ही इस लेक्षर में बिटा एट टू जे dockeriable questions होगे ठीक है type वही होगा और सारे के सारे questions ऐसे questions है जिस question को polytechnic touch किया है polytechnic पूछा है ठीक है और वहां तक आप नहीं पहुँच पाते हैं तो हो सकता है कि में भी आपको अगर इसमें से कुछ भी कोश्चन टकड़ा जाता है तो आप से एक भी कोश्चन बीटे नहीं होना चाहिए कभी-कभी एक-एक नंबर भी बहुत भारी पर जाता है ठीक है एक-एक नंबर भी क्योंकि एक्जामनेशन में आप देखते हैं पूरा का पूरा कट सब जाता है और आप लोग को इसमें तो रैंक आता है इसमें क्या आता है रैंक आता है तो रैंक लाने के लिए आपको पता होना चाहिए एक-एक नंबर पर बहुत सारे रैंक भैरी कर जाते हैं चलिए आगे स्टार्ट करते हैं आज का सिलसिला क्या स्टार्ट है देखिए पहला questions आपका दिया हुआ है कि lead संचायक battery को आभेशित करने पर, यानि आपका battery है, ठीक है, battery आपका ऐसा battery है, जिसमें क्या डाला गया है, तो उसमें जो chemical compound डाला गया है, वो आपका lead का बना हुआ है, lead यानि PB का बना हुआ है, किसका बना हुआ है, PB का बना हुआ है, इसमें आपको PB डाला गया है कहता है कि लीड संचायक बैटरी को आबेसित करने पड़ यानि ये लीड संचायक बैटरी है अब इसको हमको क्या करना है आबेसित करना है इसको चार्ज करना जैसे आप मोबाइल का बैटरी चार्ज करते हैं ठीक है बहुत अच्छा बैटरी होता है ये चार्जेबल बैटरी आता है तो उसको आप क्या करते हैं चार्ज करते हैं तो कहता है कि जब बैटरी को आप चार्ज किजेगा तो बैटरी को चार्ज करने के बाद आपको दो चीज होगा बैटरी अगर चार्ज होगा तो दो चीज होगा क्या होगा तो आपका लीड संचायक बैटरी है तो इसमें और भी chemical compound होगे water तो होगा है क्योंकि ionic form में change करना होगा तो एक्वस लेना होगा तो water की essentiality होगी जल बिल्कुल होगा उसके बाद आपको कुछ उसमें compound होगा जैसे ionic form में उसका movement हो जैसे आपका s2so4 हो गया यह यह सब compound उसमें पाया जाएगा और जब चार्जेवल बैटरी है इत मिन्स क्या जब उसको हम charge करेंगे तो वो discharge भी होगा discharge होगा तब तो फिर दुबड़ा charge करेंगे तो यह सब कुछ conditional चीज है जो आपको basic knowledge होना चाहिए कि सर बताये थे कि battery को charge करना है तो battery charge होगा तो सर ने बताया था कि battery charge होने का मतलब कि कोई भी चीज चार्ज तब होता है जब electron का flow होता है proton और neutron न्यूट्रोन तो बेटा नूकलियस में होता है ठीक है तो movement अच्छी तरह से हो चुकि chemical आपका battery है बैटरी है तो chemical compound इसमें कुछ पाया जाएगा तो हमने क्या किया है आप देख रहे होंगे कि lead को लिए है lead का क्या करवा दिये है वह जरा ध्यान से देखिएगा जो आपका lead है lead में अब उसका पीवी कीए यूज किये विसर्जन करना मतलब क्या कोई भी कर देते हैं क्या हम इसको कर लिए यानि जो हमारा काम था जीसे शत्वती पुजा है तो भगवती का पुजा कर लिए उसके बाद मिर्टी का मुर्ती पढपरा है रखाने जाता है तो हम उसका विसर्जन कर देते हैं क्या कर देते हैं फिर अगले साल जो है सारा चीज रख लेते हैं बस जो प्रतीमा होता है मिटी का पूजा पाट सरा निश्चा से कर लेते हैं और मिटी के प्रतीमा को जाके एक सरधा भाव से विसरजित करते हैं तो यह लीड सल्फेट का फॉर्मेशन होता है और यहां से दो मोल क्या निकल जाता है वाटर आपका दो मोल बाहर निकल जाता है तो दो मोल यहां से आपका वाटर बाहर निकल जाता है और यह फिर क्या करता है कि फिर से आबेसित हो जाता है फिर से इसको हम क्या कर देंगे रिचार् प्रतिफल में बदल जाएगा रियक्टेंट प्रोडक्ट में चंज कर जाएगा प्रोडक्ट किसमें चंज कर जाएगा तो इसमें अभर हम क्या देखे कि लीड लीड ऑक्साइड और अब जाएगें जब इसको हम चार्ज किये फिर से आबेशित किये ठीक है और जैसे ही हम रिचार्ज किये तो फिर से हमको पुना क्या प्राप्त हो गया दुबारा एस्टू एस ओफोर और पीबी आपको प्राप्त हो गया लीड डायोकसाइड घुल जाता है नहीं सल्फियू क्या हो गया दुबारा से हमको क्या मिल गया फिर आपको एस्टू एस ओफोर मिल जाता है बहुत ही बहतरीन और बहुत अच्छा कोशन था जैसा कि आप लोगों ने देखा नेक्स्ट कोशन क्यों बरते हैं अब देखिए क्या काता है निमलिखित में से किसकी ओक्टेन संख क्या क्या काता है सुन होता है तो सेबेन तो खोगा आठमा नंबर उसका क्या होगा जीरो होगा ता आपका ऑप्शन क्या होगा एन हैप्टेन हो जाएगा क्या हो जाएगा एन हैप्टेन हो जाएगा नेक्स्ट आगे का देखिएगा क्या काता है कि जब फिनॉल को किसको फ पढ़ा होगा फिरिष्टर असायन तो उसको कैटलिस्ट के विश्ए में बहुत जानकारी होता है क्योंकि वहाँ पर कैटलिस्ट के विश्ए में एक लार्ज एक्स्पेंटने में हमको पढ़ना है ठीक है तो हम आपको जो बताना चाह रहे थे और जो हम बताने के कोशिज कर वो हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि आपका जब dust के form में तो कोई भी catalyst को आप solid form में इस्तमाल करते हैं तो वो जो work करता है उसका work करने की capacity कम हो जाती है जब उसको और solid बड़ा shape का है जब उसको छोटे shape में आप change कर देते हैं तब उसके बाद आप जो work करते हैं तो उसकी power जो होती है work करने की सकती बर जाती reactivity को अगर positive catalyst होगा तो reactivity को बढ़ा देगा जब उसको powder के form में आप change कर देज़ेगा बिलकूर तो उसका reactivity और बर जाता है तो आपको क्या कहता है कि phenol का reaction zinc धूल के साथ यानि powder के साथ आस्वीत यानि distilled किया जाता है तो क्या प्राप्त होता है तो बेटा phenol क्या होता है C6H5OH का reaction zinc dust के साथ करवाते हैं तो आपका C6H5OH यानि phenol का reaction हम किसके साथ करवा दिये तो zinc dust के साथ करवाते हैं तो बन क्या जाता है तो यह आपका benzene बन गया है ठीक है और यह आपका zinc oxide क्या हो गया यहां से बाहर निकल गया yeast, Hink oxide यहाँ से क्या हो गया बाहर निकल गया तो किया BENZENE का किसका neste है BENZENE का तो कहता है कि REACTION करने के लाद और हमको BENZENE प्राप्त होगा BENZE APE PRAPTH होगा BENZEEन प्राप्त होगा यह आपका नेक्ट सकता है क्या सब संभावनाय बनती है क्योंकि प्रियरिक टेवल आपको पढ़ना है तो आबर्त सार्णी में टोटल आबर्त जो होता है वह आपका साथ होता है पूछ सकता है आबर्त का कितना संख्या होता है साथ होता है ठीक है ग्रूप जिसको वर्ग बोलते हैं वह आपको सब्सक्क्राइब करें लिए दो आउज को सब्सक्राइब और इसको हम लोग क्या बोलते हैं तो यह आपका 4 होता है चार में कौन होता है स्मॉन लेटर से लिखते हैं s p d n f लिखा जाता है ठीक है सुरू में जब आप देखी गा लेप्ट साइड में तो लेट साइड में पूरा आपका मैटल भड़ा होता है क्या भड़ा होता है धातु भड़ा होता है दायने तरफ देखियेगा तो सम्मयापका इनॉर्ट गैस ह होता है कि हम इनोर्थ गैस होता है जिसको आकड़ less वोलते हैं और यह घा 사ता तो कोई भी ग्रूप आप लीजेगा कोई भी ग्रूप सेगर मैं नुल लो तोल यह झाल म। लिया तो लिया और लीया तो इसके ल yat हो गया क्रिप्टन हो गया रेडॉन हो गया ठीक है यह होते हैं और इन सभी में थोड़ा सा रियक्तिविटी अगर किसी का देखिएगा तो वो बेटा जेनौन का होता है ठीक है अधर बाइज जितने भी और देखिएग जो निस्क्रिये गैसे बिल्कुल केमिकल रियक्षन नहीं करता है वह हमेशा प्रियाडिक टेबल के दाहिने तरफ पाया तरफ वैसे भी प्रियाडिक टेबल में लेप टू राइट अगर हम बरते हैं बाएं से दायं क्यों तो रियक्तिविटी घटने का काम क यह आता है यह भी आपको समझ में आगया होगा बहुत ही बेहतरीन कोशन था नेक्स्ट कोशन देखिएगा क्या कहता है कि मिथाइल ब्रोमाइड को जिंक के साथ गरम करने पर क्या प्राप्त हो तो इसको तोड़ दीजे सी डबल बोंड और क्या आ गया च्सट दू और ओद सी क्या दिया हुआ है सी एसट या अफ का ऑप्राप्त हुआ तो इथाइन प्राप्त हुआ क्या क्या है सीट डू एष्ट 8 ранग तो Youtube naar का फ porta bipartisan का रहे हैं किसका operation कर रहे हैं सीज़ तुए फोर का फार मैसन कर रहे हैं साभ सीज़ डियर रीडी को हम बाहर निकालेंगे झालेंगे तो आप यहां पर जब देखिए आपका ये बिया टू दिया हुआ है तो आपका मान लिजे कहीं CH3 CH2 BR2 दिया हुआ है दो मोल अगर आप इसको ले लिजेगा और दोनों में क्या किजेगा तो एक एक ब्रोमीन यहां से बाहर होगा बियार माइनस तो एक प्लस को देगा और वहां पर आपका एक हाइड्रोजन जूरते चला जागा ठीक है और जूरते जूरते आट लास्ट आपका C2H6 के करीब जाके कंप्लीट हो जागा उसके बाद ये ब्रेक नहीं करेगा नेक्स्ट कोस्टन उसके बाद अनेस्टेबल हो जाता है अब क्या कहता है कि बेंजीन में कार्बन कार्बन दूरी कितना होता है बेंजीन का फॉर्मूला आप जानते हैं C6H6 होता है इसके structure को भी जानते हैं बेंजीन का जरा ध्यान से देखिएगा तो आपको समझ में आगा alternative आपको double bond होता है यह आपका benzen का cyclic structure है जैसा कि आपको दिखाया जा रहा है benzen का ऐसा भी structure होता है यह सारे के सारे structure आपको benzen के structure है ठीक है benzen का आपका structure ऐसा भी होता है यह सारा structure हम आपको benzen का दिखा रहे है बेंजीन में alternative pi bond वो उधर दिया हुआ है तो यहां पर ऐसे ऐसे था तो ऐसे ऐसे भी pi bond हम डाल सकते हैं ऐसे ऐसे तो यह चारो का चारो structure बेंजीन का है प्रते एक corner पर प्रते एक corner जो आपको दिखाई दे रहा है यहां जो लाल हम दिखा रहे हैं सब पर आपको carbon पाया जाता है और इसमें pi bond अगर पूछेगा कितना है तो इसमें pi bond आपका 3 होता है pi bond कितना होता है तो यह आपका pi bond है double bond भाला pi bond है carbon के बीच का जो दूरी होता है वो आपका 1.33 angstrom के बड़ाबर होता है क्या होता है 1.33 angstrom के बड़ाबर होता है आपको उमीद है समझ में आगे होगा कि 1.33 angstrom के बड़ाबर यह कैसे होता है ठीक है next question देखिएगा आगे का आगे क्या कहता है कि विलै की एक मूलल सांद्रता वाले विलियन का क्वैथनांक यानि क्वैथनांक उन्यन इलेवेशन इन वाइलिंग पॉइंट क्वैथनांक उन्यन है इलेवेशन इन वाइलिंग पॉइंट इलेवेशन इन वाइलिंग पॉइंट ठीक है सरवाधिक होगा सरवाधिक होगा यदी विलायक क्या करता है वि लेक के कितने मोलो का संख्या पाया जाता है उसी को मोल अलता बोलते हैं आ इसको अभी निकालने का मेरे पास नहीं है लेकिन सब का बेटा एक value होता है C2H5OH का elevation in boiling point का value कितना होता है 1.20, C3HCO, CH3 का आपका कितना होता है तो यह होता है, CHCL का कितना होता है तो यह होता है, और C6H6 का कितना होता है तो 2.67 होता है, तो यह आपका सारा option हम एके करके दे दिया है, यह आपका C option है, यह आपका chloroform है, यानि यह आपका D option है उसके बाद यह आपका जो दिया गया है CHCO3 आपका Acetic Acid है Ethyl Alcohol यह आपका Ethyl Alcohol A option है और यह आपका B option है और चारो option का हम value आपके सामने लिख दिए और चारो में किसका ज़्यादा मान है वही पूछ रहा है तो इसमें सबसे ज़्यादा मान किसका है तो 3.88 CH3 CL का Chloroform का सबसे ज़्यादा मान है यानि D is the correct option D is the correct option तो यह आपका basically जो question था तो आपको elevation in boiling point आपको solution chapter में पढ़ना है विलियन में और कहां पढ़ेंगे तो विलियन आपका class 12 के chemistry के chapter विलियन में इसको पढ़ना था ठीक है जो बच्चे 12 पास आउट होंगे या 12 पर रहे होंगे तो उनका तो लगव फिजकल का portion निकल चुगा होगा जो बच्चा element इस बार तिन्थ किया होगा element में गया होगा उसको इस सब चीज में दिक्कत होना जरूरी है तो आप देख सकते हैं तो इसको देखना नहीं भूलिएगा एक बात मैं और repeat करना चाहता हूँ कि आप लोग को मैंने इससे पहले वाले lecture में भी कहा था कि बेटा जो बीत गया सो बीत गया आने वाला खराब नहीं हो इसके लिए बर्तमान को सुधार लो ठीक है जो बीत गया सो बीत गया उस पर पस्चाताप समझदार लोग नहीं किया करते बुधिमान लोग नहीं किया करते ज्यानी पुरुस कभी बीते हुए कल पर पस्चाताप नहीं किया करते हैं वो ना बीते हुए कल पर पस्चाताप करते हैं और ना आने वाले कल का बहुत बेहतर तरीका से चिंतन करते हैं चिंतन तो करते हैं चिंता कभी नहीं करते हैं आने वाले कल के विशह में आपको भी कुछ जानकारी नहीं है, हमको भी जानकारी रहें लेकिन बरतमान का पूरा कंट्रोलिंग पाबर मेरे ही पास होता है, आप जैसे डिसाइड किजेगा, जैसा सोचिएगा, वैसा आप कर सकते हैं, तो बरतमान खराब नहों इसके लिए मैंने बोला था कि जो बीत गया उसको भूल जाओ जो आने वाला पल है जब तक आपका एक्जामनेशन नहीं हो जाता है उतना समय आप दी आप हमको दे दीजिए जितना लेक्चर हमने डेलीवर किया है आपको वो सारे के सारे लेक्चर को एक ही करके बारिकी से एकदम ध्यान पूर्बा के दम तू दा पॉइंट उसको अफ्लोड कर लो मैं आज भी कह रहा हूं कि एक भी कोस्चन आपसे बिट होने वाला नहीं है चलिए आगे अगला कोस्चन हमारे पास क्या है तो एसर एक्टोमिक नमबर थर्टी एट और एक्टोमिक मास आपका दिया हुआ है यह क्या इलिमेंट है इसका आधा आयू जो है वो वह बीस वढ़ी आ चिला जाता है ठिक है जैसे मनुस का एज है तो मनुस के एज का निर्धारन सरकार कितना कर दिया है सठ आपके तनो रहे सिक्पुस्थ है फिर भी आपका साठ बरस होगा या 56 आपकी आयू समाप्त हो जाती है उस अबस्था में चले जाते है जिसमें सरकार की जो लिष्ट बनाईए गई है उसमें आपको ये घोसना कर दिया जाता है कि इनकी समय अब धियाब समाप्त हो चुकी है कहीं भी जाईएगा तो उम्र आपको लिखा जाता है क्योंकि आदमी तो काम करता ही है सब चीए उसके बाद भी उसको क्या कर दिया अता है डिश्चार्ज कर दिया चाहें हस्थ पुस्ट जो भी रहे तो 30 बरस पार कर गए ट मींस कि आधा आयू आपास पार कर गए 15 बरस पार कई यानि एक चौथाई पार कए गए तो आप लोग लगबग एक चौथाई आयू के करीब होंगे ठीक है तो एक चौथाई तो कहता है कि इसका जो अर्ध आयू है वो आपका 20 वर्स दिया गया है T1 by 2 कहता है कि यदि इसका एक नमूना जिसकी प्रार पार करने का और कैसे-कैसे बड़ रहे और घट रहा है वह आपको पता- चला कि 8000 विभन पर मिनेत होगा तर उसकी असी बर्स पस्चाथ एक्टी था-कित्स ओटीत कहने का मतलब यह है कि जब वो आधा आयू उसका 20 साल था और 20 साल जब बीत गया आधा आयू जब 20 साल हो गया उसका तब वहां से एक नमूना एक सेंपल निकाले तब पता चला कि एक मिनट में यह 8000 क्या होता है भी घटित होता है अब कहता है कि 80 बर्स हो गया तो 80 बर्स होने के मतलब क्य 20 साल आधा था तो 40 साल उसका पूरा होया था फिर भी यह 80 बरस इसका उम्र हो जाएगा तब कहता है कि इसका एक्टीवता कितना होगा वो आपको बताना है तो अर्धायू काल की संख्या हमने आपको बताया है अर्धायू काल की संख्या क्या होता है कि टोटल साल आप बता ज जेगा तो अर्धायूकाल निकल गया साथ को तीस से भाग दिके तो दू यानि अर्धायूकाल कितना हो गया आधा बीत गया आधा उसका बचा हुआ टू पार तकता एन जो होगा अर्धायूकाल एन बरावर क्या होगा असी बटा असी बटा बीस यानि चार असी बटा बीस क तार और NOP को निकालना है कि विघठन पर मिनेट कितना होता है N do upon 16, N o upon 16 अब N do upon 16mistさん n o कितना दिया हुआ ? wrestle 16, saat 16518 कितना हो जाएगा यानी 500 यानी 50 वरस के बाद भी इसका विघठन पर मिनेर जो है वह धीरे घरते चला जाएगा tendencies का काम करने का घटेगा और 80 साल बाद भी एक मिनट में ये substance ये element जो है वो 500 बार बिघटित हो रहा था बीस बरस के बाद जब sample लिया गया था तो पर मिनट में 8000 बार बिघटित हो रहा था और 80 साल पस्चात यानि 80 साल बीतने के पस्चात जब 80 साल बीत गया तब ये 500 बार बीघटित एक मिनट में हो रहा है तो अर्धा आईू काल की संख्या आपका क्या होता है टी बट्टा टी वन बाइ टू इससे निकाल देंगे तो टी आपका कितना है तो 80 साल में पूछ रहा है अर्धायू किस्ता था 20 20 से भाग देदी ते कितना आ गया यह आ गया और Nt बराबर N0 अपॉन क्या जो आपका अर्धायू काल है N0 अपॉन N2 होता है तो 4 का स्कॉयर 16 हो जाएगा N0 अपका कितना दिया होता 8000 वीघटन दिया होता है 20 साल के दोरान जो हमने 20 यहाँ लिया था 20 साल के दोरान आठ से सोला से भाग देदी तो हमको पता से लगया कि एक मिनट में 80 साल के बाद यह भीघटी कितना बार होगा अब काता है कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर का प्रतिसत होता है जर्मन सिल्वर यानि क्या वैसे सिल्वर जो जर्मनी में बनता हो नाम से तो यही किलियर होता है कि जर्मनी में बनने वाले सिल्वर को जर्मन सिल्वर काते है सिल्वर मतलब क्या चांदी सिल्वर मतलब क्या चांदी तो पूछ रहा है कि जर्मन सिल्वर जो आता है उसमें चांदी कितना परसेंट पाय जाता है तो बेटा जर्मन सिल्वर जो होता है वो मिस्र धातू होता है वो क्या होता है मिस्र धातू होता है जिसमें बहुत सारे धा तो यह जो जर्मन शिल्वर है इसमें copper, zinc और nickel यह 3 धातू पाए जाते हैं क्या पाई जाते हैं copper, zinc और nickel, silver नहीं पाई जाता है copper, zinc और nickel पाई जाते है जिसमें copper आपको कितना तो 56% copper होता है, zinc आपको 24% होता है यह आपको 20% होता है, तीनु को आप जोड दीजेगा तो 100% यही पूर जाता है तो बचे गया का जिंक कहां से पाया जागा तो यह आपको मिस्र धातू होता है यह जो जर्मन सिल्वर है यह आपको मिस्र धातू होता है जिसमें कौपर जिंक और निकल पाया जाता है कौपर 56% जिंक 24% और निकल 24% बढ़ावर कितना? 100% तो इसमें silver आपका 0% होता है, हो सकता था इसमें आपको ये question पूछता, कि आप हम को ये बताइए, कि German silver में कौन-कौन धातू पाया आता है, ये भी question पूछता था, कि German silver में कौन-कौन धातू पाया आता है, तो याद रखेगा copper, zinc और nickel, copper, zinc और nickel, ठीक ह उसके बाद ये भी पूछ सकता है कि जर्मन सिल्वर जो होता है उसमें copper, zinc और nickel से german silver का निर्मान होता है इन तीनों धातूओं में सबसे ज़्यादा कोन पाया जाता है 50% प्लस किसकी भूम का होती है तो copper का होता है 50% प्लस किसका होता है copper का ये भी पूछ सकता है कि तीनों का percentage ratio क्या होता है तो percentage ratio जो metal पाया जाएगा तो 56 is to 24 is to 20 आप इससे क्या निकाल सकते हैं इसका ratio निकाल सकते हैं तो ऐसे भी आपको बहुत सारे questions दागे जा सकते हैं तो वो सारे questions को आप आसानी से चाहिएगा तो deal कर लिजएगा कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा यही तो पढ़ा question क्या कहता है कहता है कहता है कि एक gas है एक gas है जो 25 degree Celsius पर 700 mmHg उसका दाब है 25 degree Celsius temperature दिया गया है दाब पर 200 million है यानि कहने का मतलब यह है कि आपका कोई gas है जो temperature आपका इतना पर 700 mmHg इसका प्रेशर है मान लेता है कि पीवन यह है और इसका वॉल्म कितना है तो आपका 200 200 ml इसका वॉल्म दिया हुआ है भीवन घेरती है इतना जगा को सब्सक्राइब काता है समान ताप यानि temperature वही है यदि दाब को 1000 minimum Hg कर दिया जाए यानि pressure को आपका बढ़ा दिया जाता है पहले 700 था अब आपका 1000 mm कर दिया गया है तो बढ़ाने पर इस गैस के आयतन में क्या परिवर्तन होगा तो इसके गैस के आयतन में परिवर्तन हमान लेते हैं कि भीटू हो गया ठीक है तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है क्या कि पीवन भीवन बराबर क्या होता है पीटू भीटू होता है अब हमको भीटू निकालना है तो भीटू बराबर क्या हो जाएगा पीवन भीवन बटा पीटू पीवन भीवन भीवन बटा पीटू पीवन आपका कितना दिया हुआ है तो 700 दिया हु जल्दी बताएगा पीटू आपका कितना दिया गया है तो पीटू आपको जो कोस्टन में दिया गया है वो कितना है 1000 कर दिया गया है प्रेसर को ठीक है और उसके बाद आपको वालूम कितना था 200 ml था 200 ml आपका था 1000 प्रेसर तो 1000 नीचे हो जागा ना और उसके बाद आपका P1 B1 कितना था 200 ml था भीटू तो पूछी रहा है तो उपर डाल दो 200 ml ठीक है अब इसको काड़ दो एक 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 कट गया साथ दूनी चोदे यानि क्या 140 ml आपका भीटू होगा सीधी सी बात है उसको जान्त-बांत रखरगे तो उसको जैसे जैसे प्रेसर करके रख़एगा तो वह आपको क्या होगा दाब बढ़ने से ब्लावालुम कमता है यह प्रेसर को बढ़ा YouTubeL 100 ml था अब एक हजार बढ़ा दिये तो फॉल्म क्या हो गया 140 हो गया कितना हो गया 140 हो गया यानि कौन सा अप्षन हो गया 140 वहाई चाहा कुष्चन था अप कहता है कि प्रावल मेठीकिन प्रावल एकols के भार्स मेटंड़ु मेरे कि प्रावल को सब्सक्राइब गरांने कल या वो बताना है तो 58.5 NACL तो बेटा हमको क्या दिया हुआ है NACL तो NACL का मास निकालो तो sodium का कितना होता है 23 होता है chlorine का कितना होता है 35.5 होता है दोनों को जोड़ दिजेगा तो 58.5 ग्राम आजाएगा ठीक है यानि प्रती काई सेल में जो अनु का संख्या होगा और गुने गुने क्या नंबर ऑफ यूनिट सेल यानि प्रती काई सेल का संख्या से यानि एक सेल प्रती काई सेल में कितना अनु पाया गया और कैगो यूनिट सेल दिया हुआ उससे गुना कर दिजेगा तो टोटल नंब दिया हुआ है 58.1 तो यह आपका एक मूल है तो एक मूल का जो संख्या होगा नसील का वो किसके बरावर होगा तो 6.022 into 10 to the power 23 एवो गार्डो संख्या के बरावर होता है अब काता है कि यह बहुत important point है यह बहुत important point है इसको ध्यान से देखिए क्या काता है कि नसील में चार एनसील एकाई पाय जाते है तो एनसील जो यूनिट से लापका होता है जरा ध्यान से देखिएगा मैं आपको दखा दू तो यूनिट सेल जो आपका होता है यह यूनिट सेल में आपको प्रतेक हिस्सा पर आधा आधा पाट पाय जाता है टा एसे एसे ऐसे ऐसे एसे आफ दिखायेगा तो दिखाने के बाद आपको पता चलेगा यहां पर जो आपक पाप्ट दिया है है यह हम समझा रहा है तो कुण ही कुणा कौना और कॉर्णर कॉर्न परोफै आथा तो कता है कि NACL में 4-necl 2021 नहीं फोर्र अध़ीए 11 i7 उल में होता है यह क्या करता है चाहर गे फोर नेख एक योह में तो कि तो किल अब सकता होते हैं कितना चाहर खुकट टरो तो क्या क्रिक्स क्यात है अने ङूटवं GR3T होगा तो टोटल यूनिट सेल कितना होगा तो आपको इस भाग दे दीजिए तो 6.022 अगुने 10 पे पावर 23 अपन 4 is equal to number of unit cell यानि 21 सेल का संख्या जो होगा वह आपको निकल जागा यही आपको निकालना था कि कितना काई सेल लगभा हुआ तो चार से काट दीजिए इसको चार से काटिएगा तो चारी काई चार आउसके बाद आपका क्या आजागा चारी का चार दो चर पंचे वीस अवाटा दो इतना 10 to the power 23 यही आजागा यानि 1.5 into 10 to the power 23 इतने इकाई सेल आपको पाये जाएंगे तो पूछ रहा था कि अन्ठाबन दसमलव 5 गराम एकक सेलों की संख्या कितनी होगी तो एकक सेल का संख्या आपका कितना होगा नंबर आफ यूनिट सेल एकक सेल 1.5 into 10 to the power 23 कैसे पता किये तो एक एक सेल का मास निका लि और कितने टोटल नंबर आफ यूनिट सेल है गुना कर दीजेगा मालो एक यूनिट सेल में 4 गोण पाया गया ठीक है और पांच गोई उनिट सेल है तो टोटल में कितना मॉलीकुल सेल जागा तो चार आगूने पांच तो चरपंचे 20 गो हो जाएगा उससे ये निकाल लें टोटल इतना कि बड़ा और तो यहां से नंबर आफ यूनिट सेल आपको आसानी से निकल सकता है नेक्स्ट आगे कोशन देखिएगा क्या काता है क्लोरो फॉर्म जब एनिलीन तथा अलकोहलिये कोह से अधिक्रित होता है तो क्लोरो फॉर्म दिया हुआ है तो CH3Cl आपका क् हाइड्रोकसाइड यह आपका क्या है पोटेसियम हाइड्रोकसाइड एलकोहलिक है के वह लगाओ है पोटेसियम हाइड्रोकसाइड अब इन त्यूनों का रियक्शन करवाना है इन त्यूनों का क्या करवाना है रियक्शन करवाना है तो पोटेसियम हाइड्रोकसाइड को ह कर लेगा किसका फेनाइल आइसो साइनाइड का फॉर्मेशन कर लेगा यह बहुत सिंपल रियक्शन है तो क्लोरो फॉर्म का रियक्शन फेनाइल एनिलीन के साथ करवाते हैं फिर क्लोरो फॉर्म का रियक्शन एनिलीन और को एच के साथ करवाते हैं तो हमको पोटेसियम क्लो बाहर निकलेगा तो यह बाहर निकलेगा next question हमारे पास क्या है कहता है कि डाइ एथाइल डाइ एथिल इथर यानि डाइ एथिल इथर यानि दो थो इथाइल गूरूप है इथर में तो इथर गूरूप आपका वो होता है दोनों तरफ c2h5 लगा दिये ठीक है काता है सांधरन ही यानि concentrated ही ले लिए ठीक है के साथ गर्म करेंगे यानि गर्म करने का मत्तव delta आपको heat कर दिये करने पर मिलने से 2 mol क्या बनता है तो काता है कि इन दोनों को आपको diethyl ether को जब हम गर्म करते हैं diethyl ether को गर्म करते हैं in percent in presence of क्या सांधरित HI के उपस्थिती में जब गर्म किया आता है तो 2 mol आपका क्या बन जाता है तो 2 mol आपका ethyl iodide बन जाता है क्या बन जाता है ethyl iodide का formation हो जाता है और water का formation होता है ठीक है तो दो मूल आपका क्या बना तो इथाइल आयोडाइड बन गया क्या बन गया एथाइल आयोडाइड कितना बन गया दो मूल आपका इथाइल डायोड बन जाता है तो दो मोल आपका इथाइल आयोडाइड का फॉर्मेशन होता है ठीक है यही आपको question था नेक्ट question देखेगा क्या काता है रक्त को सुद्ध किया यता है हमारे blood को purify किया यता है आप़ोहन विधी से किसे आप़ोहन विधी से purify किया यता है बहुत ही simple चीज है वहाँ नाइट्रो Cathy नाइट्रो सो अमीन नाइट्रो सो अमीन बनाता है वह है क्या कहता है योगीत जो निम ताप पर यानि आपका निम टेमप्रेचर एत लो टेमप्रेचर पर वैसे कंपाउंड जो लो टेमप्रेचर पर जेल यह एक्वास arrog नाई जए यह आपका क्या दिया हुआ है HNO2 एक्वस फॉर्म में दिया गया है तो यहां एक्वस लिख दीजगा ठीक है अब इसका रियक्षन C2H5 C2H5 NH के साथ करवा दिये C2H5 C2H5 NH के साथ तो यह आपका क्या हो गया डाई इथाइल अमाइन हो गया तो डाई इथाइल डाई इथाइल किसका डाई इथाइल अमाइन का फॉर्मेशन होगा डाई इथाइल अमाइन का फॉर्मेशन हुआ एन एन ओ है यह आपका ऐसे आप देखेगा बुक में लिखा वड़ाता है एन एन ओ और एस टू ओ का फॉर्मेशन हुआ तो योगिक जो निम्नताप पर यानि यह आपका डाइ इथाइल अमाइन एक ऐसा योगिक है जो निम्तम टैम्परेचर पर डाइलूट एचनो टू के साथ अभिक्रिया करके डाइ इथाइल अमीन का फॉर्मेशन करता है क्या करता है डाइ इथाइल अमीन का फॉर्मेशन करता है और यहां से बाहर निकल जाता है ठीक है यहां तक समझ में आ गया next question देखिएगा अब क्या कहता है कि एक billion दिया हुआ है solution दिया हुआ है जिसका molarity 0.01 m hcn का दिया गया है और 0.02 m आपका n hcn का दिया गया है अब इसकी h plus का इसकी h plus यानि h plus का concentration क्या होगा वो पूछ रहा है और hcn के लिए K कामान आपको इतना दिया गया यानि के का मान आपको यह दिया गया है question में h plus आपको पूछा गया है और के बलावर formula क्या होता है वो आपको बता दिया गया तो के कामन कितना दिया गया है कि बरावर दिया गया कितना cm का कितना दिआ हुआ कोसण में जल्दी देखिएगा कोसण में cm का मान मान्च ना दिया वा 0.02 0.02 यह आपका एपनसी ऐं 0.02 और आपका نजिए गया गया है 15 का माने केतना दिया हुआ 0.01 0.01 अभ यह क्या हो जाएगा इसको decimal decimal से उड़ा दीजिए ये पूरा कटके कितना आ जाएगा तू आ जाएगा अब यहां से H plus का जो concentration हो जाएगा ये 2 को उधर ले जाओ तो क्या आ जाएगा ये 2 जैसे उधर जाएगा तो 2 से डिवाइड हो जाएगा और जो संख्या आपको उधर दिया गया उसको 2 से डिवाइड कर दीजिए वही आपका H plus का concentration सांद्रन हो जाएगा H plus का 6.2 6.2 into 10 to the power minus 10 upon 2 हो जाएगा 2 से इसको भाग कार दीजिए 3.1 हो जाएगा यानि 3.1 into 10 to the power minus 10 3.1 into 10 to the power minus 10 M के बरावर हो जाएगा है option बिल्कुल है यानि ये इस दा correct option तो बेटा ये question आप mind setup कर लीजिए कि आपको एक question concentration का बिल्कुल रह नहीं रहना है no doubt की नहीं रहेगा एक question आपको concentration का examination में already पूछेगा हमेशा पूछता है प्रतेक सेट हम कर भाए है चाहे वो model set हो model paper हो previous year का question हो concept plus question हो प्रतेक chemistry के सेट में एक question आप देखे होंगे तो ये concentration pH मान वाला जरूर रहता है ठीक है ऐसा आप ध्यान में रखेंगे next question देखेगा क्या कहता है कि acetyl chloride acetyl chloride का PD के साथ premium के साथ उपस्थिती में hydrogen द्वारा अपचयन यानि reduction होने पर बनता है तो क्या कह रहा है कि आपका acetyl chloride यानि CH3 OCA यह आपका क्या है acetyl chloride दिया हुआ है अब इसका reaction किसके साथ तो hydrogen के उपस्थिती में वहां लिखा हुआ है in presence of hydrogen hydrogen के द्वारा इसके PD के उपस्थिती में जो hyaline होता है तब क्या बनाएगा तो CH3 CHO यानि यह किसका formation किया तो इथेनल का formation किया और hydrogen हाइड्रोक्लोरीक हाइड्रोक्लोरीक यह से यहां से ऐहां से क्या निकलत हाइड्रोक्लोरीक आव अ हादी है निकटता त夠 उसमादने धा इस्ट को देने, का formation हुआ CH3 CHO का formation होता है ठीक है उमीद है समझ में आगया होगा next reaction देखिएगा क्या काता है किट नासक जानते हो कीरा को मारने वाला कीरा को नासकरने वाला जो सबस्टांस होता है उसी को हम लोग किट नासक बोलते हैं जो कीरा का नास करता है यानि छोटे-छोटे कीरे को मालने का काम करते हैं या बड़ा-बड़ा को मालने का काम करे लेकिन कीरा होना चाहिए तो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं किट नासक इंसक्टिसाइट्स गैम गैम एक्षेन निमलिखित पर आधारित उत्पाद है गैम एक्षेन निमलिखित पर आधारित उत्पाद है तो गैम एक्षेन क्या होता है अब देखिए तो गैम एक्षेन आपका क्या होता है अब कीरा को मारने वाला दबाई कहता है गैम एक्षेन और कहता है कि वो किस पर आ option दिया गया है इस चारों में से किसके द्वारा गैम एक्षेन का उत्पादन होता है जो insecticides का काम करता है किसका काम करता है insecticides यानि कीरे को मारने का काम गैम एक्षेन करता है और गैम एक्षेन जो चार ओप्षेन है इसमें से किसके द्वारा गैम एक्षेन को निर्मित किया जाता है बनाया जाता है गैम एक्षेन को उत्पादित किया जाता है तो देखे बेटा क्या लिखें कि बेंजीन हेक्सा क्लोराइड जो है उसके 9 आईसोमर्स होते हैं बेंजीन हेक्सा क्लोराइड के 9 आईसोमर्स होता है और 9 आईसोमर्स में एक आपका गामा आईसोमर होता है गामा समावयव होता है जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपका कितनासक होता है जिसे हम लोग गैमैक्सेन के नाम से भी जानते हैं तो किसके द्वारा तो बेंजीन हेक्साक्लोराइड बेंजीन हेक्साक्लोराइड एक ऐसा रसाइनिक वाला साबुन अधिक जाग बनता है तथा शिग्र सुखता नहीं है यह किशकी उपस्थिती के करण होता है नई फेसियल करवाने, इलीच करवाने, ब्लीच करवाने, आइबरो बनवाने, भाव बनवाने, नाक कटवाने, कान कटवाने, पहुचता है न, सर कटवाने, सर मुरुबाने, गरदन कटवाने, हाथ कटवाने, पहुचता है, तो आप लोग जो सैलून के पास जाते हैं, फुरा खुबशुर्ती स्ट्रिंग प्रिक्राइखाऊ जाग करता है लेकि तुम जाइब बहुत ज़्यादा बनाता है दूसरा कहता है कि वह तुरत तो सूखता नहीं है आप जो घर में इस्तमाल करते हैं नहा लिजेगा तो साबुन सूख के बुजागा दम चमरा ओदा रहा है मिटी की तरह जहर रहा है ठीक है लेकिन उसका सूखता नहीं है वही करा है कि उसका जो साबुन होता है वो इतना नम्यूक्त होता है कि ऐक निर्जल पदार्थ है, निर्जल पदार्थ याँनी क्या, निर्जल पदार्थ का molecular weight जो है वह आपका 64 दिया हूँा है, क्या दिया हुआ है, उसका जो molecular weight आपका दिया गया है, वो आपका आनविक 바로 64 दिया हुआ है, और cada viral ये मतलब जलिये, crystallization का मतलब होता है addition of water crystallization का मतलब ही होता है addition of water जल का जोड़ना तो कहता है कि crystal ये अवस्था में अनुभार 100 है यानि जब आपका पानी नहीं मिला हुआ है तब उस पदार्थ का भार कितना दिया हुआ है अनुभार molecular weight आपका 64 है जब उसमें पानी मिला दिया जाता है तो उसका अनुभार कितना बन जाता है एक सो बन जाता है तो करता है कि crystal ये पदार्थ के एक अनु में उसे एक अनु में जल का कितना संख्या होगा यही आपको निकालना है तो हमने माल लिया कि निर्जलिय पदार्थ का अनुभार कितना 64 और जलिये जिसको princess लिये पदार्थ का 100 कहता है जल का भार कितना हो घर जल का मॉलिकुलर वेट कितना होता है 18 इसमें कितना पाया गया तो अनु जल का उपस्थीत होता है आगया समझ में बहुत ही बहती बेहतरीन और खुबसूरत और बहुत अच्छा कोशन था नेक्स देखिए क्या करता है इन जाइम पेपसेन जल आपगटित करता है आप Inzymes का नाम सुरू होंगे, Inzymes के उसको कहा जाता है, वैसे chemical substance जो हमारे सरीर के अंदर या जीवि के अंदर जो Gland पाए जाता है। उस ग्लेंट्स जेसे जिस प्लेंट्स क का सैक्रेशन होता है। पेंक्रियार से पेंक्रियाटिक जूस प्राप्त क्या आता है वैसे ही आपको दिया हुआ है कि पैपसीन आपका इंजाइम से पैपसीन आपका क्या है इंजाइम से यह इंजाइम क्या करता है जल आप घटित करता है तो यह इंजाइम क्या करता है कि प्रोटीन में जो अमीनो एसीड पाया जाता है प्रोटीन में जो अमीनो एसीड पाया जाता है उस अमीनो एसीड को हाइड्रोलाइज करने का काम कौन करता है उस अमीने एसीड को हाइड्रोलाइज करेगा हाइड्रो है स्टो के साथ रियक्षन करके उसको तोड़ने का काम कोन करेगा तो आपका ऍजाइम सियाग पैपसिन एंजाइम करता है यानि प्रोटीन के प्रोटीन में जो अमीनो अम लपाय जाता है उसको हाइड्रोकृत किसके दोरा किया जाता है उसको H2O में मिलाने का काम कोन करता है ish2O के साथ reaction करवाने का काम कोन करता है तो enzyme's का पेपसीन करता है तो पेपसीन का काम क्या हो गया कि पेपसीन का ये काम हुआ कि जो आपके protein में amino acid पाये जाते हैं उस amino acid को water के साथ dissolve करके क्या करता है किसी दूसरे compound में बदलने का काम करता है ये भी बहुत ही बहुत ही बेहतरीन question था next question देखिएगा क्या काता है DNA आपने नाम सुना होगा DNA का और RNA का बहुत ज्यादा ऐसे ऐसे घुमा दीजेगा तो आपको DNA का जाएगा RNA दोनों में अंतर होता है दोको बेटा हम बहुत कुछ तो आता है तो हम बताते ही रहते हैं लेकिन मैं आपको एक ची बता दू कि अभी तक जितना भी वैक्सिन बना था वो सारे के सारे वैक्सिन आपको DNA बेश्ट बनता ह ठीक है जो वैक्सिन बनाया जाता है और जो वैक्सिन अभी तक बने थे वो टोटल का टोटल वैक्सिन आपको DNA बेश्ट है जहां तक हमको knowledge है हमने पढ़ा है देखा है लेकिन कुरोना का जो वैक्सिन बना है बहुत जल्दी यानि बहुत अभी गया भी नहीं है बीच में पर आधारित कुरोना का वैक्सिन बनाए गया इससे पहले अभी तक जितने भी वैक्सिन आपको बनाए गया है वो सारे DNA बेश्ट होते हैं हमको यह जानना नहीं था फिर भी आया तो ऐसा कुछ knowledge था ऐसा कुछ घटना था जो हमने आपको बता दिया क्या काता है कि DNA का उत परिवर्तन निमलिखित में से एक के करम में परिवर्तन परिवर्तन के कारण होता है तो किसके करम में परिवर्तन के कारण होता है तो DNA में छारकों के परिवर्तन कारण होता है DNA का उत पूत क्या कहता है उत परिवर्तन निमलिखित में से एक के DNA देखो वैसे तो DNA आपको ब का दूसरे से मिल जा तो मिल जा नहीं तो नहीं मिलता है अगर मालो किसी के संपती पर जैसे टाटा गुरूप है उनके पास कोई बाल बच्चे नहीं है ठीक है कोई आदमी अगर ये दावा कर दे कि वो हमारे फादर है वो हमारे रिलेटिव है हम उनके बंसज है उनका सारा सं प्रूब को खोजता है ठीक है बुरुबक भी ख़ड़ा होके को देगा हो है हो है पूरा देश का नागरी को देगा है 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 तो मानना ही पड़ेगा है तो लास्ट में आपको डीने टेस्ट करवाके तब देखा जाता है तो वही कहता है कि डीने का उत परिवर्तन निमलिकि निमलिखित में से एक के करम में परिवर्तन यानि DNA में परिवर्तन आपको तब हो सकता है जब आपको छारकों में परिवर्तन हो जाएगा तब DNA में होगा अधरबाइज DNA में परिवर्तन संभाव नहीं है बहुत ही बेहतर इन को संता नेक्स्ट कहता है निमलिखित क्या कहता ह है अब रेखीया अनु मातलग क्या आखता है निमलेकित अनुओं में से कौन सा रेखीयानु है तो ये कोस् Hun बडा ठिपकेल कोस्चन हम इसको ज़ला समझाने की कौशिस की हैma आप समझने का कोसिस कीजिए क्या किता है के no2-plus-ion जो होता है वो co2 iron के सम एलाक्ट्रोनिक होता है यानि आपको no2 प्लस आयन लिजिए सम एलाक्ट्रोनिक यानि दोनों में एलाक्ट्रोन समान होगा अब देखिएगा nitrogen का atomic नमबर 7 होता है तो 7 लिख दो oxygen का atomic नमबर 8 होता है तो 2 गोहरत 8 तो नहगी होगा तो для साथ कितना हो गया सोलाट सहर बीसती तीन होगया लड़ा सेड़ में घया तफ़ में बकique corresponds में किसें अव्य नुवस्य भू यहा एशोनारे यह के अजिद हो गया जूल यह चुदिट फिर वह चमा फिवा संन्रचना इभाती रखिये होगी अब दोनों संन्रचना इलगे को का संमान होता संरचना कैसे यह तो पढ़ना है रिखा रीखेंट होगा सॉक्षण double bond O double bond O ऐसा होता है और इसको जब ऐसे देखिएगा तो यहाँ पर आपका C है यहाँ पर O है यहाँ पर वो है दोनों के बीच के अंगिल कितना है 180 डिग्री तो आपका एक रेक ही संरचना होगे बिल्कुल ऐसे ही आपका NO2 का होगा NO2 का आपका संरचना कैसा होगा बिल्कुल आपको ऐसे ही होगा NO2 पलस का भी संरचना आपको संरेखिए ही होगा तो यह आपको जानना था तो हमने किसकी मदद से समझा दिया CO2 की मदद से समझा दिया जितना बता है उमीद है समझ में आ गया होगा यहां तक समझ में आया कि नहीं आया सो बता बिल्कूल देखो घबराओ नहीं भीटा हम बार बार कहते हैं एक दिन की बात तो रही नहीं अगर मालो तुम लोग घबरा एक छोटे छोटे चीज को देखके घबरा जाईएगा तो यह जिंदगी इतनी बड़ी है कितना उतार च करना हसते खेलते जोलो देख रहे हो आज तक कभी कोई बच्चा यह बता दे कोई भी बच्चा यह बता दे हसते खेलते चाहिए वो ओफ-लाइन का हो या ओन-लाइन का इतना दिन चे पर रहा है बच्चा मेरे चेहरा पर कभी सिकन भी आप लोग नहीं देखे होंगे बिल्क बहुत कुछ खाले हम सुखा रोटी ही खाएंगे लेकिन मिलेगा जरूर आहार ठीक है लेकिन अब नहीं मिलता है तो उसको किसी जीवन का किसी करम का कमाई होता है ऐसा तो नहीं होता है लोग कह दे चलिए नेक्ट कोशन आगे क्या करता है करता है कि जस्ता तथा पारा डी खंड के तत्वों के इभाती परिवर्ती स्योजक्ता नहीं दरसाते हैं ठीक है अब करता है कि जस्ता जस्ता मतलब क्या जिंक करता है कि जिंक और मरकरी जिंक और मरकरी बेटा दोनों डी ब्लॉक में पाए ज करता है यानि उसकी reactivity variations पर depend करता है और बहुत ज़्यादा रियक्टिव होता है metal के साथ भी non metal के साथ भी कब किस के साथ reaction करेगा उसका oxidation number fix ने होता है S blocks का oxidation number fix होता है हम आप लोग को बता चुके 1A group का oxidation number plus 1 होगा 2A group का oxidation number plus 2 होगा 3A 4A 5A 6A 7A सब निर्धारित है 3A का plus 3 होगा 4A group का minus 4 से plus 4 के बीच होगा minimum minus 4 और maximum plus 4 5A group का आपको minus 3 से लेके plus 5 के बीच होगा maximum plus 5 और minimum minus 3 और हो क्या सब सकता है वो भी निर्धारित होता है वो भी हम आप लोग को बता चुके है ठीक है 6A group का minus 2 से plus 6 होगा minimum minus 2 maximum plus six seven a group का जो है minus one से plus seven होगा chlorine का कहानी इसे पहले भी आप लोग को समझायेते नहीं कई एक बर समझाये हैं पिछले class में कर रहे थे किसी से काम निकालना है तो इसका बात मानना होगा यह सर्ची समझाये तो याद होगा कि जस्ता यानि आपका जिंक का और मरकरी डी ब्लोक का element है लेकिन उसके बावजूद भी यह कहता है कि डी टक्पो के भाटी आपका जो इसका वैलेंसी होता है वो भैड़ी नहीं करता है क्यों नहीं भैड़ी करता है वही आपको पूछा जा रहा है तो हमने लिखा है जिंक क अब इसका डी ब्लोक में 3D का टोटल कक्छा भड़ा हुआ है जितना इसको चाहिए उतना सबसे मिला हुआ है बिल्कुल मरकरी अटोमिक नंबर 80 होता है इसका भी पांचमा कक्छा जो डी का है वो पूरा भड़ा हुआ है जब डी का सारे के सारे और वाइटरस जो है डी के जितने भी सबसेल आपको है वो सारे के सारे कम्प्लीट सबसेल है इसका मतलब संत्रिप्त होने के लिए परिवर्तन सील से हो जकता की प्रादर्शन प्राय असंभव होता है अब यह संत्रिप्त है तो परिवर्तन सील कई से होगा इसका तो पूरा भड़ा हुआ है आगे न देने वाला है नहीं लेने वाला देने लेने वाला कब होता है तो बताते हैं अगर एक गोई लेक्ट्रोन लास्ट में है दूगोई लेक्ट्रोन है तीन गोई लेक्ट्रोन है चार गोई लेक्ट्रोन है तो यह कोशिज करता है देने का यह कोशिज करता है एक दू तीन वाला तो वो लेने का कोशिश करता है 5 गो है 3 गों किसी से ले लिया ponytail के किनियम से 8 को elektron पुड़ा लिया तो अस्टेबल हो गया 6 गो है 2 गों किसी से ले लिया 8 को पूर गया तो स्तेबल हो गया 7 गो है एग किसी से ले लिया तो दुनिया का सब चीज जो है stability के पीछे भागता है आप लोग भी क्यों पढ़ाई करते हैं इसलिए कि हम पर लिखे समझदार बने अच्छे बने हमारा life pattern चेंज हो बड़ी company में या बड़ा कोई सरकारी job हो जाए अपना बंगला हो अपना गारी हो सब्ची हो जाए अच्छे घर में हमारी साधी हो जाए अच्छी पत्री हो जाए अच्छा हमारा रहन संसप्ची हो जाए किसी पर डिपेंडर है कर दो में किसी पत्री हो जाए कर दो सब्चे हो जाए अच्छे होगर।